हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सबाजवादी पार्टी के नेतरुत्त वाले गडबंधन को योगी अधितिनात की सरकार के लिए मुक्य चनौती माना जा रहा है और ये लगबाग 147 से 158 विधान सबाज सीटों पर जीत हासल कर सकता है वही मायावती की बहुचन समाज पार्टी इस चुनाव में कहीं नहीं देख रही बाजपा और उसके गडबंधन से योगीयों को लगबाग 212 से 231 विधान सबाज सीटों पर जीत मिल सकती है सवाजवादी पार्टी के नेतरुत्त वाले गडबंधन के 147 से 158 निव रोचन शेत्रों पर कपसा करने का अनुमान है बसपा 10 से 16 कॉंग्रेस 9 से 15 अन्या 2 से 5 पर जीत हासल कर सकती है उत्तर प्रदेश का अगला मुख्यमंत्री कौन होना चाहिए इस सवाल को लेकर योगी आदित्यनात वुजेता के रूप में उपरे 52.3 लोगों ने फायर ब्रांट भाजपा नेता को वोट दिया 36.2 प्रतिश्यत प्रतिभागी चाहते हैं बीजेपी प्लस को 38.10 फीसदी, एस्पी प्लस को 34.78 फीसदी, बस्पा को 12.7 फीसदी, कॉंग्रेस को 8.66 फीसदी और अन्य को 6.40 फीसदी वोट मिलने की उमीद है बीजेपी प्लस को पस्चमी यूपी में 37.2 फीसदी, एस्पी प्लस को 36.2 फीसदी, बस्पा को 13.2 फीसदी और कॉंग्रेस को 7.4 फीसदी वोट मिल सकते हैं बीजेपी प्लस को 48-50 सीटे, सपा को 40-42, बसपा को 2-3, कॉंग्रेस को 3-4, अन्य को 1-2 सीटे मिलने की उमीद है भाजपा के नेतुरुत वाला घटबंदन 56.64 विधानसबा शेतरों में जीत सकता है सपा प्लस को 33-34, बसपा 2-3, कॉंग्रेस 1-2, अन्य शुनिय से 1 पर जीत सकती है बीजेपी प्लस को 44.6%, सपी प्लस को 33.3%, बसपा को 7.9%, कॉंग्रेस को 9.4%, अन्य को 4.5% वोट मिलने का अनुमान है बीजेपी प्लस पस्चिमी यूपी में 48-50 विधानसबा शेतरों जीत सकती है सपी प्लस को 40-42, बसपा को 2-3, और कॉंग्रेस को 3-4 सीटे मिल सकती है बीजेपी प्लस को 48-52 विधान सबा सीटे, एसपी प्लस 40-45 विधान सबा सीटे, बसपा 5-6 कॉंग्रेस 2 और अन्य 1-2 सीटे जीतने की उमीद है बीजेपी प्लस को 36-5 फीसदी वोट शेर, एसपी प्लस को 35-2 फीसदी, बसपा को 12-9 फीसदी, कॉंग्रेस को 9-8 फीसदी, अन्य को 5-6 फीसदी वोट मिलने का अनुमान है झाल